Hey friends, welcome. कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे, तंदुरुस्त होंगे, लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। आज की रीडिंग में हम लोग चेक करने वाले हैं कि आपके पर्सन की ट्रू इंटेंशंस क्या हैं आपको लेकर, आखिर वो चाहते क्या हैं, उनकी सच्ची भावनाएँ क्या हैं। तो विदाउट वेस्टिंग मच टाइम चलते हैं रीडिंग की ओर। रीडिंग टाइमलेस है फ्रेंड्स, जब भी देखेंगे रेजोनेट करेगी। जनरल है, कलेक्टिव है, सभी साइंस के लिए है, ज़रूरी नहीं है सबसे करें। अगर आपसे करें तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। So without wasting much time let's start. Check करते हैं आपके पर्सन के ट्रू इंटेंशंस क्या हैं। फ्लावरिंग, वैसे तो सभी जोडियक साइन प्रोमिनेंट हैं, Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini, Libra, Aquarius. जो मोस्ट प्रोमिनेंट है वो मैं आपको बताती चलूँगी। Cancer, Pisces, Scorpio, again Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini, Libra, Aquarius. तो ये कार्ड्स आए हैं। रीबर्थ का कार्ड मुझे ये बताता है कि अगर किसी डोमिनेंट पर्सन की वजह से, क्योंकि कंट्रोल का कार्ड यहाँ पर है, कोई डोमिनेंट पर्सन उनकी फैमिली में हो सकता है जिसकी वजह से आप दोनों सेपरेशन में हैं, ठीक है। ऐसी पॉसिबिलिटी है कि किसी डोमिनेंट पर्सन की वजह से आप दोनों सेपरेशन में हैं या फिर लेस कॉन्टैक्ट जोन में हैं, आप दोनों की अच्छे से बात नहीं होती, ठीक है। तो वो आपसे इस कनेक्शन को आपके साथ दोबारा से शुरू करना चाहते हैं। रीबर्थ का कार्ड यहाँ पर है। फ्रेंड्स, यहाँ पे दो सिचुएशन है, मैं बारी बारी से समझाऊंगी। इवन मुझे तीन भी दिख रही है, बट मैं बारी बारी से समझाऊंगी। फर्स्ट सिचुएशन ये है कि उनकी फैमिली ने उनको कंट्रोल किया हुआ है एंड वो आपके साथ लेस कॉन्टैक्ट में है या फिर नो कॉन्टैक्ट में है, हो सकता है ब्लॉक करके रखा हो। आपके पर्सन के बारे में बात करूँ तो ये स्टबर्न है, ज़िद्दी हैं एंड कुछ लोगों के लिए दिखाई दे रहा है कि हाइट में छोटे भी हो सकते हैं। आप में से कई लोग सोलमेट्स एंड ट्विन फ्लेम भी हो सकते हैं। तो आपके पर्सन इस कनेक्शन को दोबारा से स्टार्ट करना चाहते हैं, काफ़ी टाइम से चुपचाप बैठे हैं और इस साइलेंस को ओवर करना चाहते हैं। आपके पर्सन आपसे अनकंडीशनल ट्रू लव करते हैं। आपके पर्सन, आप बहुत इंडिपेंडेंट हो, गुड लुकिंग हो, तो आपका नेचर, आपके हाव भाव, आपके लुक, आपके फिगर सबसे बहुत इम्प्रेस हैं और डेफिनेटली वो आपके साथ एक नई शुरुआत एंड रीयूनियन करना चाहते हैं, बिकॉज इंटीग्रेशन का कार्ड यहाँ पर है। अगर सेकंड केस आते हैं, फैमिली की वजह से आप लोगों की शादी नहीं हो पा रही, तो अभी आपके पर्सन थोड़ा सा चुप होंगे, साइलेंस का कार्ड है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो पीछे हट गए हैं, इसका मतलब ये है वो एक पोज लेना चाहते हैं, ठीक है, फैमिली को समझाना चाहते हैं। इंटीग्रेशन का कार्ड है। हो सकता है इनकी मदर ना मान रही हो या फिर कुछ लोगों के फादर ना मान रहे हो। एंड विद टाइम सारी चीज़ें हैंडल करके ये इस कनेक्शन को दोबारा से शुरू करना चाहते हैं, आपके साथ मैरिज करना चाहते हैं, आपके साथ सेटल होना चाहते हैं। आपको लेकर बहुत पॉजिटिव है ये, आपसे दूर कभी भी नहीं जाना चाहते। The miser is here and control. तो हो सकता है अब ये सिचुएशन कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, आपसे कम बात कर रहे हैं, आपको कंट्रोल कर रहे हैं, फैमिली को कंट्रोल कर रहे हैं, बैलेंस बनाकर चल रहे हैं और बहुत जल्दी ये रिश्ता लेकर आपकी तरफ आ सकते हैं। थर्ड एनर्जी मुझे यहाँ पे दिख रही है कि अगर आपके पर्सन को फाइनेंशियल क्राइसिस परेशान कर रहे हैं, because the miser is here, तो हो सकता है कि फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से ये पर्सन अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल कर रहे हो या फिर आगे एक्शन ना ले पा रहे हो। तो आपको लगता हो कि यार पता नहीं लव करते भी हैं या नहीं, या पता नहीं चाहते क्या हैं, इनके गोल्स क्या हैं, अगर इनका इन फ्यूचर करियर सेटल भी हो गया तो भी पता नहीं मेरे साथ कांटेक्ट में आएंगे या नहीं। तो नोट लाइक दिस, बिकॉज आपसे ये बहुत इम्प्रेस है, आप पर इनका बहुत अट्रैक्शन भी है और इंटीग्रेशन बताता है आपके साथ इनका लव भी है। आप में से कई लोग सोलमेट्स और twin flames मुझे दिख रहे हो यहाँ पर। तो डेफिनेटली ये पर्सन अपने गोल्स पूरा करके, इनकी इंटेंशन ये है कि ये इतना करियर सेट कर लें कि जहाँ जिसके बाद आपको रानियों की तरह या फिर राजा की तरह अपने साथ रखें। देन करियर का कोई इशू हो ही ना, लग्जरी लाइफ आप दोनों जिए और देन ये आपके साथ शादी करें या आपके साथ रिश्ता बनाएं। तब तक ये पर्सन साइलेंट रहकर करियर पे कंसंट्रेट करना चाहते हैं, करियर पे एफर्ट्स लगाना चाहते हैं, करियर पे पूरा ध्यान देना चाहते हैं। अब सिनारियो कुछ भी हो, ट्रू इंटेंशंस ट्रू फीलिंग्स की बात की जाए तो डेफिनेटली आपके पर्सन आपको देखकर देखकर ही बहुत खुश हो जाते हैं। जब आपकी उन्होंने फर्स्ट टाइम पिक्चर देखी थी, इमेज देखी थी, या फिर फर्स्ट टाइम वो आपसे मिले थे तो उन्हें लगा था कि यार इसके जैसा लड़की या इसके जैसा लड़का तो मुझे मिल ही नहीं सकता। रियली जैसा उन्होंने सोचा था आप उससे भी काफ़ी हद तक बेटर थे, बेस्ट थे। इंटीग्रेशन का इस कार्ड इम्प्लाई करता है कि आपके पर्सन आपके साथ मैरिज चाहते हैं, रीयूनियन चाहते हैं, आपके साथ फैमिली चाहते हैं, इस रिश्ते में बैलेंस चाहते हैं, इस रिश्ते में इम्प्रूवमेंट एंड ग्रोथ चाहते हैं। साइलेंस ये इम्प्लाई करता है कि आपके पर्सन ना आपको दुखी नहीं करना चाहते, इस वजह से वो समटाइम खुद ही चुप हो जाते हैं, सो दैट आप भी शांत हो जाओ एंड उनको भी टाइम मिल जाए थर्ड पार्टी सिचुएशन को सॉर्ट आउट करने का एंड आपको भी। तो आपके पर्सन आपको दुखी नहीं करना चाहते। हो सकता है जब आप बहुत ज़्यादा उनको कुछ सुना देते हो या उनसे बोलते हो तो वो आर्ग्यूमेंट करने के बजाय एकदम साइलेंट हो जाते हो, बिकॉज बिकॉज उन्हें पता है कि आपका गुस्सा जेन्युइन है, आपका गुस्सा जेन्युइन है और आप कितने अंदर से दुखी हो रहे हो, कितने अंदर से हर्टेड हो। तो इसलिए वो आपको शांत करने के लिए खुद शांत हो जाते हैं और सब कुछ सुन लेते हैं।
आपके पर्सन आपको लेकर बहुत पॉजिटिव हैं, वो आपको किसी भी कोस्ट पर खोना नहीं चाहते। आप उनका लकी चार्म हो, आप उनके लिए एवरीथिंग हो, ठीक है। तो वो आपको बहुत लव करते हैं, अनकंडीशनल लव करते हैं। आपके पर्सन थोड़े से डोमिनेंट दिख रहे हैं, स्टबर्न दिख रहे हैं। हो सकता है कि हमेशा यही जताते हों कि जो वो कह रहे हैं ठीक है, तो आपको उनकी बात माननी चाहिए और वो आपको थोड़ा सा कंट्रोल करने की कोशिश करते हों। लेकिन उनका ये कंट्रोल नेगेटिव वे में नहीं है, उनका ये कंट्रोल पॉजिटिव वे में है। वो भी थर्ड पार्टी सिचुएशन या फिर डिफ़िकल्ट फेज से निकलना चाहते हैं, इसलिए आपको आपको थोड़ा सा कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं कि आप उन्हें समझो एंड थोड़ा सा उनके साथ मिलकर चलो। आपके पर्सन बहुत बेसब्री से वेट कर रहे हैं कि कब आप दोनों के बीच का कार्मिक साइकिल, जो एक नेगेटिव सिचुएशन हो सकती है, जो कि कोई भी हो सकती है, वो ओवर होगी एंड आप दोनों का रोमांटिक साइकिल शुरू होगा। आप दोनों रिलेशनशिप में आओगे, आप दोनों की फैमिली होगी, आप दोनों के बच्चे होंगे। और अगर आप में से कई लोग नो कॉन्टैक्ट जोन में हैं या फिर सेपरेशन में हैं, तो कब आपका रिलेशनशिप या आपका रिश्ता दोबारा से शुरू होगा। तो आपके पर्सन की ट्रू इंटेंशन है सारी नेगेटिविटी ओवर कर कर इस रिश्ते की एक नई शुरुआत करने की। आपके पर्सन की ट्रू इंटेंशन है साइलेंट रहकर सिचुएशन को अंडरस्टैंड करने की एंड नेगेटिव थिंग्स को सॉर्ट आउट करने की, जो भी थर्ड पार्टी सिचुएशन है उसमें से बाहर निकलने की, उस पर वर्क करने की। आपके पर्सन के ट्रू इंटेंशंस हैं आपसे इंटीग्रेट होने की, आपके साथ रीयूनाइट होने की, आपके साथ मैरिज करने की, आपके साथ फैमिली बनाने की। आपके पर्सन की ट्रू इंटेंशन है आपके साथ पूरा वर्ल्ड टूर घूमने की। आपके पर्सन की ट्रू इंटेंशन है आपको अपना बनाने की, वो भी शॉर्ट टर्म के लिए नहीं, लॉन्ग टर्म के लिए, हमेशा हमेशा के लिए, फॉरएवर। आपके पर्सन की ट्रू इंटेंशन है कि वो आपको कभी खोना नहीं चाहते, हमेशा आपको अपने सीने से लगा के रखना चाहते हैं और अपने आसपास देखना चाहते हैं। आपके पर्सन की ट्रू इंटेंशन है कि वो इस जर्नी को अच्छे से ड्राइव कर सकें एंड कभी भी आप दोनों की लाइफ में इन फ्यूचर कोई भी प्रॉब्लम ना आए। एक बार लाइफ सेट हो जाए तो पूरे लाइफ हंसते गाते एंड बेहतरीन तरीके से स्पेंड हो जाए। एंड अगर मैं मेजर अरकाना से कार्ड निकालूं कि आपके पर्सन की ट्रू इंटेंशंस क्या है, ओम साई राम, ओम नमः शिवाय। तो कार्ड आया है द टावर. मैं ये देख पा रही हूँ कि तड़पते तो वो भी आपके बिना बहुत हैं, तड़पते तो वो भी आपके बिना बहुत हैं और उनकी ट्रू इंटेंशन है कि ये रिश्ता ना पूरी तरह से ओवर नहीं होना चाहिए, ये कनेक्शन पूरी तरह से मिटना नहीं चाहिए। उनकी ट्रू इंटेंशन है आपके साथ लॉन्ग टर्म रहने की, तो वो नहीं चाहते कि किसी भी जल्दबाजी से ये कनेक्शन हमेशा हमेशा के लिए ओवर हो जाए। वो हमेशा एफर्ट्स लगाना चाहते हैं और इन, इस कनेक्शन को बेहतरीन बनाना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि लवर्स इज़ here, आप लोग soulmate हो, आप लोग twin flames हो, उनकी सोल आपके लिए तड़पती है, उनका दिल आपके लिए धड़कता है, वो आपके साथ मिलना चाहते हैं, आपके साथ हमेशा हमेशा के लिए एक होकर रहना चाहते हैं। वो आपको सच्चा प्यार करते हैं, अनकंडीशनल लव करते हैं। उनकी ट्रू इंटेंशन है कि जो आपके साथ नाइंसाफ़ी हुई है, आपको उस नाइंसाफ़ी का जस्टिस मिलना चाहिए। वो आपको जस्टिस देना चाहते हैं, आपके साथ न्याय करना चाहते हैं, इस रिश्ते के साथ न्याय करना चाहते हैं एंड होपफुली पॉजिटिव वे से आगे बढ़ना चाहते हैं। बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। लिब्रा, जेमिनाई, कैंसर की एनर्जी भी है, पाइसेस, स्कॉर्पियो भी मुझे कुछ हद तक यहाँ पे दिख रहा है। तो ये थी फ्रेंड्स रीडिंग, पसंद आई है तो please do like, share and comment. For more clarity आप लोग पर्सनल रीडिंग्स बुक करा सकते हैं, जिसकी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। Thank you so much for watching. Good day.